दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो generator होता है उसमें radiator जो लगा हुआ होता है उसका क्या काम होता है। देखिए, बेसिकली radiator जो होता है दोस्तों, वह केवल और केवल उसका एक ही काम होता है कि generator को ठंडा रखना। ठंडा रखने के लिए radiator का उपयोग होता है। ये इसका उपयोग यह दो प्रकार से उपयोग लगाया जाता है। जो छोटे engine होते हैं उसके बॉडी में ही, generator के बॉडी में ही radiator लगा दिया जाता है, और जो बड़े engine होते हैं जैसे कि हज़ार के वी का generator हुआ, इन सारे इंजनों में जो radiator होता है वो नहीं लगाया जाता है। इसमें हम कूलिंग टावर का उपयोग करते हैं। तो पहले हम कूलिंग टावर वाला सिस्टम समझ लेते हैं। होता क्या है कि जैसे ये हमारा generator है और एक हमने यहाँ पर एक कूलिंग टावर लगा दिया, ठीक है, कूलिंग टावर हमने लगा दिया। तो क्या होता है कि generator जब चलता है तो इसमें जो पानी होता है, जो कूलेंट होता है, वो हीट होता है। तो इसकी अंदर जो पानी सर्कुलेट होता है generator को ठंडा करने के लिए, जो पानी वापस निकल के जाता है वह आउटपुट जा करके कूलिंग टावर में आता है, ऊपर से गिरता है। यहाँ पे कूलिंग टावर में इसका टॉपअप होता है और जो ठंडा पानी होता है, कूलिंग टावर से ठंडा हुआ पानी होता है, वो वापस engine में आ जाता है और engine को ठंडा करता है और फिर वो गर्म होकर के कूलिंग टावर में वापस जाता है। तो यह पूरी एक चेन इस तरह से बन जाती है, ठीक है। तो जो ठंडा पानी होता है इस तरह engine में आता है, ठीक है, और गर्म पानी वापस कूलिंग टावर में जाता है, ठंडा होकर के फिर वापस आता है। तो यह प्रक्रिया बार बार होती रहती है। इस तरह से हमारा generator है वो ठंडा होता रहता है, उसका engine. लेकिन जब radiator हम लगाते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि engine के साथ, यह हमारा मान लीजिए engine है, इसके साथ में ही radiator एकदम इनबिल्ट होता है। यहाँ पर आपने देखा होगा एक पंखा लगा हुआ होता है, वो क्या करता है, engine की जो सॉफ्ट होती है उसके साथ में वो असेंबल होता है, जो पंखा होता है। तो वो क्या करता है कि यहाँ पर ऐसे ऐसे विंग्स बनी हुई होती हैं, इन विंग्सों पर प्रेशर से हवा डालता है और यहाँ पर जो पानी होता है वो होता है तो वो ठंडा होता रहता है पानी। radiator, इसमें क्या होता है कि जो radiator होता है वह पानी को ठंडा करके वापस engine को भेजता है और engine से फिर गर्म पानी होकर के वापस radiator में आता है और यही प्रक्रिया बार बार चलती रहती है। इसमें क्या होता है कि जो हमारा radiator होता है इसमें इस तरह से ट्यूब पड़ी हुई होती है कॉपर की और इन्हीं के अंदर पानी घूमता है। आपने देखा भी होगा, अगर आपने कहीं इंडस्ट्री में काम किया तो इस चीज़ को आपने देखा भी होगा कि इस तरह से ट्यूब बनी हुई होती है। तो क्या होता है कि जो पानी होता है उसमें बहुत सारे से उनके बाइकार्बोनेट वगैरह होते हैं जो उसमें मतलब मोटी मोटी स्ट्रिप बन जाती है, होती है, तो वह इन ट्यूबों के अंदर फंस जाती है, जिससे ये ट्यूबें हमारी चोक हो जाती हैं और जो engine है उसकी प्रॉपर कूलिंग नहीं हो पाती है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, इन ट्यूबों में आपने कभी देखा होगा कि इसका radiator बाहर निकाल करके उसको साफ किया जाता है। साफ करने के लिए यहाँ पर हम एच सी एल पाउडर का उपयोग करते हैं। एच सी एल पाउडर इसके अंदर हम डाल डाल करके इसको हम जो पानी का जो उसके जो हार्ड मटेरियल होते हैं जो इस ट्यूबों में चिपक जाते हैं, उनको एच सी एल के की सहायता से हम साफ कर देते हैं और साफ करके वापस ये पूरा फिल्टर हमारा साफ हो जाता है और फिर से वो वर्क करने लगता है प्रॉपर तरीके से। तो radiator दोस्तों केवल और केवल इसीलिए लगाया जाता है कि जो engine है उसको ठंडा पानी मिल सके, जिससे हमारा engine जो है प्रॉपरली वर्क कर सके बिना किसी अवरोध के। और कूलिंग टावर बड़े engine के लिए उपयोग किया जाता है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि radiator के विषय में आपको जानकारी मिल गई होगी कि radiator का क्या काम होता है। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। और दोस्तों एक मेरा दूसरा भी चैनल है जिस पर मैं बहुत अच्छी अच्छी नॉलेज आप लोगों के लिए रोज़ लेके आता हूं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चाहें तो जा करके देख सकते हैं। और अगर आपके मन में कोई और भी डाउट है जिसको आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर पूछिएगा, मैं उस पर भी एक अच्छी सी वीडियो बना के लेके जरूर आऊँगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों।